अदानी ग्रुप ने धारावी प्रोजेक्ट में 2000 करोड़ का किया निवेश। धारावी के विकास में कांग्रेस और उद्धव क्यों बनी रोड़ा? धारावी का कायाकल्प क्यों नहीं चाहती उद्धव और कांग्रेस? तो अदानी ग्रुप ने धारावी प्रोजेक्ट में 2000 करोड़ का निवेश किया। दो महीने में कंस्ट्रक्शन शुरू होने की भी उम्मीद है। 20,000 घर बनाने का प्लान है। कितना बढ़िया प्लान है। वहां पर अगर आप कहेंगे इतना बड़ा एक स्लम है, वहां के लोगों को वहां पर रहने के लिए अच्छे घर मिलेंगे, डेवलपमेंट होगा, बहुत सारी चीजें उन्हें उसकी फैसिलिटीज मिलेगी। लेकिन क्या ये चीजें कांग्रेस और उद्धव ठाकरे चाहती हैं? महाराष्ट्र में इनकी महाविकास अघाड़ी की जो सरकार है, महाविकास अघाड़ी की सरकार कितने लंबे समय तक रही, लेकिन धारावी के लोगों के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। लेकिन अब जब अदानी करना भी चाहते हैं तो इसके लिए रैली निकालते हैं, प्रोटेस्ट निकालते हैं और डेवलपमेंट नहीं होने देना चाहते हैं। आखिर डेवलपमेंट होने से उन्हें क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको बताती हूँ। धारावी का स्लम जो है एक बहुत ही बड़ा स्लम है। एशिया में भी इसकी गिनी चुनी जो अगर आप कहेंगे कि लिस्ट में ये निकलकर सामने आता है कि एशिया का सबसे बड़ा स्लम इसे कहा जाता है। अब ऐसे में इतने बड़े स्लम के कायाकल्प को रोकने की साजिश रची गई, क्यों? क्योंकि कांग्रेस और उद्धव ठाकरे सड़कों पर उतर आए। डेवलपमेंट ना खुद कराया, ना चाहते हैं कि कोई इनका डेवलपमेंट करे, और डेवलपमेंट जो करना चाहते हैं उनका विरोध कर रही है। और ये इसी वजह से क्योंकि धारावी के अंदर जो कई सारी अगर आप कहेंगे छोटी छोटी गलियां हैं, जो सारी चीजें हैं उनके अगेंस्ट ही तो रहे, वहां से अगर आप कहेंगे कि बहुत सारे क्राइम्स को भी अंजाम दिया जाता है, तो कहीं ना कहीं दाऊद गैंग जो है वो भी कमजोर होगा, क्योंकि धारावी से कई सारे दाऊद गैंग के लोग भी ऑपरेट जो है वो करते हैं। और यही कारण है कि धारावी के डेवलपमेंट के जो है डेवलपमेंट की राह में ये रोड़ा बनते नजर आ रही हैं। तो अदानी ग्रुप ने धारावी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट में 2000 करोड़ रुपए का निवेश किया है। Mumbai में 640 एकड़ में फैले एशिया के सबसे बड़े स्लम में रीडेवलपमेंट के लिए अडानी ग्रुप और महाराष्ट्र सरकार साथ मिलकर काम कर रही है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस यानी एफई की रिपोर्ट के मुताबिक इस जॉइंट वेंचर को अदानी ग्रुप लीड कर रहा है, जो धारावी से रेडिएशनल और कमर्शियल यूनिट्स बनाने के लिए जिम्मेदार है।
जो सीईओ है उन्होंने कहा कि ये मेरे करियर का सबसे चैलेंजिंग प्रोडक्ट है। धारावी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के जो सीईओ है एसवीआर श्रीनिवासन ने कहा कि यह मेरे करियर का सबसे चैलेंजिंग प्रोजेक्ट है। चैलेंज के बावजूद प्रोजेक्ट का टारगेट अगले दो से ढाई साल के अंदर रिहैबिलिटेशन और एलिजिबल फैमिलीज को फिर से बसाना शुरू करना है। भारतीय रेलवे को पहले ही एक हजार करोड़ रुपए का पेमेंट किया गया। अदानी ग्रुप ने प्रोजेक्ट के लिए एलोकेटेड 27 एकड़ लैंड के लिए भारतीय रेलवे को पहले ही एक हजार करोड़ रुपए का पेमेंट कर दिया। धारावी में टेंटमेंट्स यानी घरों की गिनती और डेवलपमेंट सर्वे करने के लिए एडिशनल फंड का यूज किया जा रहा है, जो मार्च 2025 तक पूरा होने की उम्मीद है। एक से दो महीने में कंस्ट्रक्शन शुरू होने की भी उम्मीद की जा रही है। इस प्रोजेक्ट का टारगेट अगले चार से छह महीने के भीतर रेलवे की जमीन पर रिहैबिलिटेशन बिल्डिंग्स बनाना शुरू करना, जिसमें एक से दो महीने में कंस्ट्रक्शन शुरू होने की उम्मीद है। पंद्रह हजार से बीस हजार घर को बनाने का प्लान है। जॉइंट वेंचर के एलोकेशन लैंड पर पंद्रह हजार से बीस हजार यूनिट्स यानी घरों को बनाने का प्लान बनाया है। इस प्रोजेक्ट में कई भूमिकाओं के लिए सौ से ज्यादा कर्मचारियों को नियुक्त किया गया है। इस प्रोजेक्ट के सामने कई चुनौतियां हैं। इस प्रोजेक्ट के सामने कई जो चुनौतियां हैं जिनमें high population density, flight operation के कारण जो है रजिस्ट्रेशन, कोस्टल रेगुलेशन जो नॉर्म्स, रेडिएशनल और कमर्शियल प्रॉपर्टीज को एक बना देना और मीठी नदी से नजदीकी शामिल। प्रोजेक्ट के लिए अतिरिक्त भूमि अधिग्रहण करना भी कठिन हो गया है, क्योंकि कई सरकारी संगठनों ने भूमि उपलब्ध कराने से इनकार कर दिया है। लेकिन अब इस मामले में अब एक NGO का साथ भी अदानी ग्रुप को मिल चुका है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, अदानी ग्रुप के लिए एक बड़ी जीत है, क्योंकि इन्होंने जो निवेश किया, जो चीजें की है, लेकिन अब एक NGO जो है वो उनके साथ, जो NGO है वो उनके साथ आ गई है। NGO ने अब धारावी रीडेवलपमेंट सर्वे को लेकर जो है बैक किया है और बैक करके वो यहाँ पर साथ में ये कह रही है कि रीडेवलपमेंट होना ही चाहिए। अब धारावी में 350 वर्ग फीट का फ्री अपार्टमेंट मिलेगा। एलिजिबल जो है रेसिडेंट्स हैं उन्हें 1 जनवरी 2000 को या तो उससे पहले किराए के मकान में रहते थे और वर्तमान में ग्राउंड फ्लोर पर रहते हैं, उन्हें धारावी में 350 वर्ग फीट का एक फ्री अपार्टमेंट मिलेगा। वहीं 1 जनवरी 2000 और 1 जनवरी 2011 के बीच रहने वाले निवासियों को 2.5 लाख रुपए का भुगतान करने पर Mumbai के प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर आवंटित जो है किया जाएगा। ऐसे में जो अदानी है, अदानी के लिए ये बहुत एक बड़ा प्रोजेक्ट है और इससे काफ़ी जो आम जनता है उनको फायदा होगा, क्योंकि धारावी की अगर हम बात करें तो धारावी की वही हमने बताया कि इससे दाऊद गैंग कमज़ोर हो सकता है। धारावी की अगर हम बात करें तो उसमें मजबूती की ज़रूरत है। बहुत बड़ा ये प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट का काफ़ी बड़ा एक पोटेंशियल है, जिस पोटेंशियल को पहचानने की ज़रूरत है। लेकिन Congress क्या कर रही है, डेवलपमेंट का विरोध कर रही है। डेवलपमेंट का विरोध आखिर कौन करता है? डेवलपमेंट जो है वो कैसे आप एक डेवलपमेंट का विरोध आप कर सकते हैं? अब ऐसे में धारावी के NGO ने जो है पूर्ण विकास जो सर्वेक्षण है उसका समर्थन किया है, कहा है कि केवल गैर स्थानीय लोग ही करेंगे इसका विरोध। उन्होंने कहा कि जो NGO है उनका ये कहना है कि जो लोग यहाँ के रहने वाले हैं, जो लोग जो है यहाँ से जिनका नाता है, वो लोग इसका विरोध कभी नहीं करेंगे, क्योंकि कौन नहीं चाहेगा कि उन्हें एक बेहतर विकल्प मिले, बेहतर सुविधाएं मिले, बेहतर रहने की जगह मिले। हर व्यक्ति ये चाहता है। तो वो लोग जो यहाँ नहीं रहते होंगे वही इस चीज़ के लिए इसका विरोध कर सकते हैं, कोई और नहीं करेगा। और यही नहीं, आपको बता दें कि धारावी में काम करने वाली कई गैर संग सरकारी संगठनों ने एशिया का सबसे बड़ी झुग्गी बस्ती में अनौपचारिक किराएदारों के चल रहे राज्य सरकार के नेतृत्व वाले सर्वेक्षण को अपना समर्थन देने का वादा किया। गैर स्थानीय लोगों पर गलत सूचना फैलाकर पूर्ण विकास को रोकने की कोशिश करने का भी आरोप लगाया, जैसा उन्होंने राज्य सरकार के अधिकारियों को पत्र में जो है बताया। NGO ने धारावी पूर्ण विकास जो योजना है, झुग्गी पूर्ण विकास प्राधिकरण है, उसको लेकर उन्होंने कहा है, समर्थन देते हुए कहा है कि ग्लोबल गिविंग फाउंडेशन और अखिल भारतीय पुलिस जन सेवा संगठन ने नूर मोहम्मद खान के प्राधिकरण में तेरह प्रश्न जो है पूछे थे, जिसके बाद NGO ने खुलकर अपना समर्थन जो है दिया है। और NGO ने पूरी तरीके से ये कहा है कि हम इसको अपना समर्थन दे रहे हैं क्योंकि ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है, ये प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट नहीं, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है। हमने आपको बताया कि किस तरीके से लोगों को उसके हिसाब से भुगतान भी किया जाएगा। लेकिन इसके लिए क्या करती रही है कांग्रेस, इसके लिए क्या करती रही है उद्धव ठाकरे? अपनी सरकार में इन्होंने कुछ नहीं बनाया, अपनी सरकार में इन्होंने जो है चीज़ें नहीं की, अपनी सरकार में इन्होंने जो प्रॉफिट है वो नहीं दिया लोगों को। आदित्य ठाकरे कहते थे कि मैं धारावी के लोगों से कहना चाहता हूँ कोई भी आपको यहाँ से हटा नहीं हटा नहीं सकेगा, तो इन्होंने गलत इन्फॉर्मेशन फैलाया, इन्होंने मिस इन्फॉर्मेशन जो है फैलाया, मिस इन्फॉर्मेशन फैला के लोगों को बरगलाया और ये कहने का प्रयास किया कि आपको हटाया जाएगा। ये नहीं बता रहे कि आपको एक बेहतर जमीन दी जाएगी, आपको बेहतर घर दिए जाएंगे, डेवलपमेंट कराया जाएगा, विकास होगा, कायाकल्प होगा, जो पानी जमता है वो जमेगा नहीं, झुग्गी बस्ती से आप थोड़ा एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आपका बढ़ेगा, चीज़ें जो है बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, लेकिन इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी। उल्टा सरकार के ही जो है एमवीए सरकार के जो नेता है खुद किया नहीं और जो करना चाह रहे हैं फिर लंबा सा एक प्रोटेस्ट निकालेंगे, रैली निकालेंगे, कांग्रेस भी इसके साथ में है और इसका विरोध करेंगे। तो ह्यूज रैली उन्होंने निकाला है। और क्यों? क्योंकि सबसे एशिया के सबसे बड़े स्लम का रिडेवलपमेंट किया जा रहा है। धारावी को अगर लोग ये लिख रही है ना खुद विकास करेंगे ना दूसरे को करने देंगे, खुद तो करना नहीं है और जो कर रहे हैं उन्हें करने नहीं देना है। अब यहाँ पर हमने आपको बताया कि कुछ टर्म्स एंड क्राइटेरिया लगाए गए हैं और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि किसी को, जैसा कि कह रहे हैं कि धारावी के लोगों को हम हटाने नहीं देंगे, अब ये करने नहीं देंगे, वो करने देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर साफ तौर पर जो चीज़ समझ आ रही है वो ये आ रही है कि धारावी के लोगों को उनका राइट मिलेगा, धारावी के लोगों को जो घर है, जो मकान है उनके, वो उन्हें दी जाएगी, उन्हें वहाँ से बेदखल नहीं किया जा रहा है, किसी भी तरीके से वहाँ पर उनको नुकसान नहीं होने वाला है। ये सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस रणनीति बना रही है, उस रणनीति के तहत डेवलपमेंट ना करेगी या फिर कहिए उद्धव ठाकरे भी ना डेवलपमेंट कर रहे हैं ना डेवलपमेंट होने दे रही हैं। सबसे बड़ी समस्या ये है कि एशिया का लार्जेस्ट स्लम एरिया है वो, वहाँ से कई सारे आप बोल सकते हैं मामले आए हैं, कई सारे ऐसे लोग हैं जो वहाँ से निकल कर भी बहुत ऊंचे स्थानों पर बैठे हैं। कुछ ऐसे भी क्राइम की चीज़ें हैं जो वहाँ से बहुत ज़्यादा एसोसिएटेड होती है, क्योंकि Mumbai का एक इतना स्लम, इतना बड़ा स्लम एरिया है वो। इसका डेवलपमेंट की करने की बात करिए, कितना बड़ा एक प्रोजेक्ट लेकर आया गया है जहाँ पर वहाँ जो लोग रह रहे हैं, जो बहुत ख़राब स्थिति में रह रहे हैं, उनकी लिविंग स्टैंडर्ड को डेवलप किया जाएगा। लेकिन रुकिए, किसी के डेवलपमेंट करने से किसी को कैसे तकलीफ हो सकती है? महाराष्ट्र में इनकी सरकार थी, यहाँ पर इन्हें डेवलपमेंट कराना चाहिए था, चाहे चीज़ें इनके हाथ में थी, इनके अंडर में थी, करना चाहिए था, इन्होंने किया नहीं। जब अदानी कर रही है तो सिर्फ और सिर्फ एक नाम से तकलीफ हो के पूरे डेवलपमेंट के खिलाफ ये एक रैली निकाल रहे हैं, प्रदर्शन निकाल रहे हैं, और लोग ये कह रहे हैं कि आखिर ये कैसे लोग हैं जो अपने देश में डेवलपमेंट नहीं चाहते हैं, खुद ये करते नहीं हैं, और अगर कोई कर रहा है, कोई विकास कर रहा है तो उन्हें उससे तकलीफ होती है। कुछ लोगों का ये कहना है कि दाऊद गैंग जो है वो कमज़ोर हो जाएगा, इस वजह से भी इन्हें दिक्कत हो रही है कि डी कंपनी के लोग जो यहाँ पे धारावी में रह रहे हैं शायद उनकी पोल खुल जाएगी, सारी चीज़ें निकल कर सामने। कई तरह के कंसेप्शन है, कई तरह की चीज़ें कही जा रही है, लेकिन एक बात तो तय है कि Congress और उद्धव डेवलपमेंट के खिलाफ है, और यही कारण है कि जहाँ पर डेवलपमेंट करने की, कायाकल्प करने की बात की जा रही है, वहाँ पर ये रैलियां निकाल रही हैं और प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि ये पूरा मामला क्या है। इस मामले पर अब आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।